तो वित्त मंत्री nirmala sitharaman आज पेश करेंगी अंतरिम बजट। लगातार छठा बजट पेश करेंगी वित्त मंत्री nirmala sitharaman. सवा आठ बजे वित्त मंत्री सीतारमण फोटो सेशन में हिस्सा लेंगी। बजट दो हज़ार चौबीस तैयार करने वाली टीम के साथ फोटो सेशन में हिस्सा लेंगी। आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर महामहिम राष्ट्रपति से मुलाकात कर बजट की मंजूरी लेंगी। सवा नौ बजे वित्त मंत्री nirmala sitharaman संसद पहुंचेंगी। दस बजे कैबिनेट की बैठक में बजट को दी जाएगी मंजूरी। सुबह ग्यारह बजे वित्त मंत्री संसद में वर्ष दो हज़ार चौबीस का अंतरिम बजट पेश करेंगे। इस वर्ष होने वाले हैं आम चुनाव। चुनावी प्रक्रिया होने के बाद नई सरकार संभवतः जुलाई महीने में पूर्ण बजट पेश करेगी और ये बात प्रधानमंत्री narendra modi ने भी मीडिया से मुखातिब होते हुए कह दी थी कि जैसा डर्रा रहा है पूर्ण बजट पेश किया जाएगा जब सरकार बन जाएगी और इससे पहले अंतरिम बजट लाया जाएगा, जो कि आज वित्त मंत्री nirmala sitharaman पेश करेंगी। उम्मीदें हैं, हालांकि चाहे अंतरिम ही क्यों ना हो, आमजन को उम्मीद है इस बजट से कितनी राहत इस बजट से मिल पाती है, जो कि पिछला जो बजट रहा दो हज़ार तेईस से चौबीस का, वो आमजन के लिहाज से राहतों वाला भी कुछ मायनों में रहा, चाहे टैक्स पेयर्स को टैक्स में दी गई छूट हो या फिर उत्पादों पर लगने वाले कर से हो। बजट पेश होने से पहले सरकार को खुशखबरी, जी एस टी कलेक्शन में जबरदस्त इजाफा हुआ। जी एस टी कलेक्शन इकोनॉमी की मजबूती का संकेत होता है। जी एस टी कलेक्शन में एक करोड़ बहत्तर लाख रुपए के आंकड़े को पार किया है। चालू वित्त वर्ष में यह तीसरा महीना जब कलेक्शन एक दशमलव सात शून्य लाख करोड़ के पार गया। जी एस टी कलेक्शन में सालाना आधार पर दस दशमलव चार फीसदी का इजाफा हुआ। ये किसी एक महीने में अब तक का दूसरा बड़ा कलेक्शन है, क्योंकि इकोनॉमिक सर्वे पेश किया गया था बजट पेश करने से पहले और इसमें खुशखबरी सामने आई है। और इतना ही नहीं, दो दिन पूर्व सर्वदलीय बैठक भी बुलाई गई थी बजट सत्र के आगाज से पूर्व ही। सर्वदलीय बैठक में भी चर्चा होनी थी और प्रधानमंत्री narendra modi ने अपील की है विपक्षी नेताओं से कि बजट में सार्थक बहस हो। जब बजट पर बहस होगी सभी दलों के द्वारा, फिर प्रधानमंत्री narendra modi इसका जवाब देंगे कुछ दिनों पश्चात। लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi ने कहा था कि बहस को तार्किक रखा जाए, यानी कि अनायास ही बहस ना हो, क्योंकि ऐसे लोगों को इतिहास में याद नहीं रखा जाता। एक अच्छी बहस हो, सार्थक बहस हो, फायदे के लिहाज से हो तो फिर ठीक है।
जानकारी आपको दे दें, वित्त मंत्री nirmala sitharaman आज पेश करेंगी अंतरिम बजट और बजट पेश होने से पहले सरकार को खुशखबरी, जी एस टी कलेक्शन में जबरदस्त इजाफा हुआ है। गुड्स एंड सर्विस टैक्स जिसकी शुरुआत की गई थी देश में एक ही टैक्स प्रणाली को लागू करने के लिहाज से, और समय समय पर केंद्र सरकार और बी जे पी ने इसके फायदे गिनाए हैं। हालांकि विपक्षी नेता इसको लेकर निशाना भी साधते आए हैं। कई बार बात हुई है जी एस टी को लेकर के, लेकिन इसी बीच कलेक्शन की अगर बात करें तो फिर आंकड़ा एक दशमलव सात दो लाख करोड़ रुपए के पार गया है। चालू वित्त वर्ष में यह तीसरा महीना है जब कलेक्शन एक दशमलव सात शून्य लाख करोड़ के भी पार गया है। अगर सालाना आधार पर बात करें कि कितने फीसदी का इजाफा हुआ है तो दस दशमलव चार फीसदी का इजाफा इस कलेक्शन में देखा जा रहा है। मोटे तौर पर एक बड़ा फायदा कलेक्शन में हुआ है और किसी भी एक महीने में अब तक का दूसरा बड़ा कलेक्शन के तौर पर इसे जाना जा रहा है। आमजन भी आतुर है बजट को लेकर के, अंतरिम बजट है, चूंकि लोकसभा चुनाव होने हैं दो तीन महीनों के बाद और इसी लिहाज से अभी अंतरिम बजट लाया गया है। फिर सरकार जब बन जाएगी, केंद्र में काबिज हो जाएगी पार्टी, चुनाव के बाद जनता जिस पर भरोसा जताएगी वो पार्टी जब सत्ता में आ जाएगी तो फिर पूर्ण बजट आएगा। वो पूर्ण बजट पूरे एक साल के लिए होगा, आने वाले वर्षों का विजन उस बजट में दिखाई देगा। लेकिन चूंकि अभी चुनाव है तो ऐसे में जो ये समय शेष रह गया है चुनाव से पहले का, अब जो बजट लाया जाएगा वो उन महीनों के लिए ही लाया जाएगा। पर कोशिश यही रहेगी, चाहे एक दिन ही क्यों ना हो, महीने हैं तो ऐसे भी कोशिश यही रहेगी कि आमजन को जितनी राहत हो, क्योंकि एक तरह से ये भी मान सकते हैं कि ये पूर्ण बजट का आईना होगा। सरकार के मन में क्या है उसको लेकर के अंतरिम बजट ये साफ कर देगा कि कितनी राहत आमजन के लिहाज से और कितना बदलाव इस बजट। क्योंकि अगर बीते वर्ष के बजट को देखें तो फिर जो टैक्स पेयर है उन्हें कुछ रियायत दी गई थी, राशि है टैक्स लिमिट उसे बढ़ाया गया था, दो लाख तक की अतिरिक्त छूट टैक्स पेयर्स को दी गई थी। और इसके अलावा जो प्रोडक्ट्स होते हैं, आयात निर्यात होता है, उसको लेकर के भी अहम बदलाव किए गए थे ताकि लचीलापन आया जा सके। आयात निर्यात को भी ध्यान में रखते हुए फैसले बजट में लिए गए थे और एंटरप्रेन्योरशिप के लिहाज से जब सरकार के द्वारा लोन दिया जाता है एंटरप्रेन्योरशिप और नया व्यापार शुरू करने के लिए, तो फिर उसमें भी वृद्धि की गई थी। इंटरेस्ट रेट को घटाया गया था ताकि ज्यादा बोझ ना पड़े। किसानों के लिहाज से महत्वपूर्ण था, किसानों को भी खेती करने के लिए और अपना व्यापार सुनिश्चित करने के लिए, खरीद के लिए राहत दी गई थी, रियायत दी गई थी और लोन पर इंटरेस्ट भी कुछ हद तक और कुछ स्तर के लिए कम रखा गया था या फिर न के बराबर रखा गया था। तो तमाम वर्गों को साधने की कोशिश इस बजट से में रहेगी। उम्मीद यही है कि हर वर्ग हो, चाहे युवा हो, महिलाएं हो, किसान हो, आम जन हो, विद्यार्थी हो, व्यापारी हो, सभी को एक साथ लेकर चला जाए। और बजट पेश होने से पहले इकोनॉमिक सर्वे सरकार रखेगी। ये देखिए, मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट, दूसरे कार्यकाल का और अंतरिम बजट के तौर पर देखें ना, बजट जो कि ब्रह्मास्त्र का काम करेगा। लोकसभा चुनाव के लिहाज से पेश होने वाला ये अंतिम बजट बेहद महत्वपूर्ण। सरकार भी यही चाहेगी कि बजट के बाद आमजन को नाराज न किया जाए। ज्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ जोधपुर से सहयोगी राजीव गौड़ जुड़ गए हैं। राजीव, बजट ब्रह्मास्त्र या फिर बजट राहतों वाला, कैसे देखा जाएगा? किन किन वर्गों को साधने की कोशिश होगी? लोकसभा चुनाव का वक्त भी निकट आ गया है, ऐसे में कितना संतुष्टि प्रदान करने वाला ये बजट रहेगा?
देखिए शिखा, आज की जब सुबह है, सूर्योदय होने को है, उस सूर्योदय होने के साथ में आप इस वक्त आप देख पा रहे हैं कि जोधपुर के नेहरू पार्क के आसपास जितने भी जो बुजुर्ग सुबह सुबह घूमने आते हैं, डॉक्टर्स है, इंजीनियर्स है, वकील है, सब तरह के लोग हमारे पास है। लेकिन ये जो अलाव जल रहा है, इस अलाव के जलते हुए के बीच में जो आंखें जल रही है, आंखों में आंसू आ रहे हैं। लोग चाहते हैं कि बजट ऐसा पेश हो कि आंसू नहीं आए। और सबसे बड़ी बात है कि बजट राहत देने वालों सब वर्ग के लोग हमारे साथ उनसे बातचीत करते हैं। सर, इस बजट से आपको क्या उम्मीद है?
भाई बजट सही आना चाहिए और पेट्रोल में, डीजल में, गैस में सारी हम चाहते हैं जो सरकार ने की है, वादे किए हैं, वो पूरे होने चाहिए। और बाकी खाने पीने की सामग्री है तो उसमें अभी ठीक ही चल रहा है, बरसों से ठीक चल रहा है, ऐसी बात है नहीं। जो है रेट वही रेट चल रहा है।
आप आपने कई उम्र देखी है, क्या किस तरह के बजट की उम्मीद है? मोदी है तो मुमकिन है।
मोदी है तो मुमकिन है। ये पेट्रोल डीजल में टैक्स कम होना चाहिए और इनकम टैक्स के स्लैब में कमी होनी चाहिए।
देखिए यहाँ के कई सारे मुद्दे हैं, थोड़ा सा मुद्दों पे बात करेंगे। अगर बात जोधपुर की करें तो जोधपुर से हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट होता है, स्टील एक्सपोर्ट होता है, ग्वारगम एक्सपोर्ट होता है, एलिवेटेड रोड की जरूरत है, टेक्सटाइल का बड़ा बिजनेस है, उस संबंध में काफी कुछ उम्मीदें हैं। लेकिन कुछ और भी लोगों से बात करते हैं, क्या उम्मीद है इस बजट से?
जोधपुर के अंदर बजट के अंदर जो चीजें रुकी हुई है, अब डबल इंजन सरकार है वो पूरी होनी चाहिए। रिफाइनरी कई टाइम से राजनीति में पड़ा हुआ है, तो मोदी जी से निवेदन है कि बजट के अंदर सबसे बड़ा काम ये करे। और जोधपुर में एल ई डी रोड वगैरह जो रुकी हुई है, ये इसमें बहुत बड़ा हैंडीक्राफ्ट का एक्सपोर्ट का काम है, उसके अंदर भी बजट को राहत देनी चाहिए मोदी जी को। और जोधपुर के अंदर इतना बजट के अंदर काम आना चाहिए तो जोधपुर की जनता खुश हो जावे और लगे राजस्थान में डबल इंजन की सरकार चालू हो गई।
देखिए लोगों का जोश क्या, किस तरह से क्या होना चाहिए बजट में,
इनकम टैक्स लिमिट बढ़नी चाहिए, सिर्फ एक ही हमारी डिमांड है।
क्या कहेंगे, कैसा होना चाहिए बजट?
पेट्रोल डीजल में भाव कम होना चाहिए और इनकम टैक्स का स्लैब बढ़ना चाहिए।
तो आप देखिए कि आमतौर पर इनकम टैक्स का जो स्लैब है उसको लेकर के चर्चा चल रही है। कुछ और लोगों से बात करने की भी कोशिश करेंगे कि किस तरह से आपने काफी उम्र ली है, कैसा होना चाहिए बजट?
व्यापार बट्टा सही होना चाहिए साहब, बहुत दुखी है व्यापारी, उनके लिए सहूलियत होनी चाहिए। और एलिवेटर रोड जोध की बहुत बहुत ज़रूरी है, वो होनी बहुत ज़रूरी है। डीजल पेट्रोल के पैसे कम होना चाहिए।
ये अंतरिम बजट है, इसके बाद चुनाव होने, आपको लगता है लोक लुभावन होगा?
बिल्कुल नहीं। ये मोदी जी से हमारी ये निवेदन है कि ये जो आपने मोदी है तो मुमकिन है, ये वाला वादा पूरा करें आपने। गारंटी है तो पूरी गारंटी, मोदी की गारंटी मतलब पूरी होने की गारंटी होनी चाहिए।
आपको लगता है कि मोदी की जो गारंटी पूरी होगी?
बिल्कुल लगता है। मोदी जी अपनी बात जो कहते हैं वो करके दिखाते हैं। और जहां तक हम जोधपुर की बात करते हैं, राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा शहर होने के कारण यहां पर जो कार्यक्रम चलते हैं, जैसे बंदरगाह, ये इसका एक्सपोर्ट के बंदरगाह है, इसको और ज़्यादा विकसित करना है। एलिवेटेड रोड जो अब तक रुकी हुई है, सिर्फ कागजों में चल रही है, उसको वास्तविक हालत में लाकर तैयार किया जाए। ये ऐसी घोषणाएं अगर बजट में हो तो कुछ लाभ होगा, पर्यटन का विकास होगा जोधपुर शहर।
कैसे देखते, कैसा हो बजट?
बजट सबका भला करने वाला हो, मतलब सबके ऊपर ध्यान दिया जाए, इसके अंदर हर वर्ग के ऊपर ऐसा बजट होना चाहिए।
हर वर्ग के लिए बेहतर होना चाहिए बजट, इस तरह की जो बात है।
ठीक है राजीव जी, बहुत।